CTET VS TET मामले में माननीय सुप्रीम कोर्ट में आज लगातार दूसरे दिन मामले को सुना गया। क्या कुछ हुआ कोर्ट में, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, झारखंड से मामला ये सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा था और उसके बाद से बिहार से होते हुए ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा था। पहले सुप्रीम कोर्ट ने दोनों मामले को आइडेंटिकल पाया और दोनों केस एक साथ टैग कर दिया था और एक साथ मामले की सुनवाई हो रही थी। लेकिन आज जो बिहार वाला मामला है, टेट वर्सेज बीटेट का मामला, उसे माननीय सुप्रीम कोर्ट ने आइडेंटिकल ना पा करके उसे अलग पाया, क्योंकि वहाँ पर जो वहाँ का सर्विस रूल है उसमें उसको भी चैलेंज किया गया है, जिसकी वजह से बिहार का जो मैटर है वो अलग होने की वजह से इसे डी टैग कर दिया गया है, यानी कि अब झारखंड वाले मामले के साथ इसको नहीं सुना जाएगा और बिहार वाले मामले को अगली डेट दे दी गई है चार सप्ताह बाद की। अब ये जो मामला है वो चार सप्ताह बाद टेकअप होगा, बिहार वाला मामला, ठीक है। अब आते हैं झारखंड वाले मामले पर। लगातार माननीय सुप्रीम कोर्ट में दूसरे दिन बहस हुई और जैसा कि कल आपको ज्ञात होगा कि एक पक्ष का कुछ सबमिशन बाकी रह गया था, तो उनके सबमिशन के बाद से दूसरे पक्ष का सबमिशन शुरू हुआ और काफ़ी देर तक माननीय सुप्रीम कोर्ट इस मामले को लेकर के कितना गंभीर है, आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लगातार दूसरे दिन सुनवाई चल रही है और आज माननीय सुप्रीम कोर्ट इस मामले को पूरी तरीके से ख़त्म करना चाहते थे सुन करके, लेकिन थोड़ा सा सबमिशन रह जाने की वजह से आज भी ये पूरा सबमिशन कंप्लीट नहीं हो पाया और अब ये मामले की सुनवाई कल फिर से होना प्रस्तावित है। लगातार सुप्रीम कोर्ट इस मामले को सुन रही है और मे बी कि कल इस मामले को फाइनल कर दिया जाए। झारखंड का मामला जैसे ही क्लियर होगा, एक क्लियर कट मैसेज जरूर कन्वे होगा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि सीटेट की वैलिडिटी को लेकर के किस प्रकार से बातें आगे बढ़ेंगी शिक्षक भर्ती में, और चार सप्ताह बाद बिहार वाले मामले में btet VS CTET मामले पर सुनवाई होने जा रही है। यहाँ पर सवाल इसलिए भी है कि कई राज्य अभी भी ऐसे हैं जो अपने यहाँ अपने शिक्षक पात्रता परीक्षा के इक्विवेलेंट सीटेट को नहीं मानते हैं। वहीं पर कुछ एक राज्य ऐसे हैं जहाँ पर सीटेट होता ही नहीं है। जैसे आप झारखंड में देखेंगे तो आठ साल से सीटेट नहीं हुआ। बीटेट की बात करते हैं तो 2016 के बाद से नहीं हुआ है, 2016-18 के बाद से वहाँ पर भी नहीं हुआ है। यूपी में बात करें तो 2021 के बाद से यहाँ पर यूपी टेट की परीक्षा का आयोजन नहीं हुआ है। तो बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहां पर शिक्षक पात्रता परीक्षा जो राज्य स्तरीय होती है उसको लेकर के बहुत सारी खामियां हैं। अगर आप आरटी एक्ट पढ़ेंगे तो उसमें मेंशन ये किया गया है कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार की जिम्मेदारी होगी कि साल में दो बार सीटेट या फिर राज्य स्तरीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन करना चाहिए। अब अगर सुप्रीम कोर्ट कुछ अगेंस्ट में फैसला देती है तो यहाँ पर राज्य सरकार की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि आप कम से कम साल में दो बार परीक्षा का आयोजन करिए।
उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड जैसे राज्यों में दो बार तो छोड़िए, एक बार हो जाए वही बहुत बड़ी बात है। उत्तर प्रदेश में तीन साल से नहीं हुआ है, बिहार में आपका छः साल से नहीं हुआ है, झारखंड में आपका आठ साल से नहीं हुआ है। इससे पहले बिहार राज्य सरकार ने एक पब्लिक नोटिस निकालते हुए ये क्लियर कर दिया था कि चूंकि सीटेट जो है वो प्रत्येक वर्ष साल में दो बार हो ही रहा है, तो हम अपने राज्य में बीटेट यानी बिहार टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट का आयोजन नहीं करने जा रहे हैं। अब यहाँ पर राज्य सरकार भी कई बार देखें तो अपने यहाँ जो उनका सीटेट राज्य स्तरीय परीक्षा, शिक्षक पात्रता परीक्षा कराने में जो खर्च और जो भी जिम्मेदारियां रहती हैं उससे वो बचना चाहते हैं कि जब सीटेट हो ही रहा है तो फिर हम अपने यहाँ क्यों कराएं, उसको इक्विवेलेंट कर देते हैं। इन्हीं सभी मामलों को लेकर के मामला सुप्रीम कोर्ट में सुना जा रहा है। और यहाँ पर यह भी पक्ष है कि प्रत्येक राज्य की जो शिक्षक भर्ती में अभ्यर्थियों के एग्जामिनेशन करने की प्रक्रिया है वो अलग-अलग होती है। इस वजह से सीटेट जो कि पूरे देश भर के अभ्यर्थियों का एक साथ एग्जामिन किया जाता है, वो स्टेट लेवल पर एग्जामिनेशन सही है या नहीं, इन सभी मुद्दों को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में बहस हो रही है। कल मामले की लगातार तीसरे दिन सुनवाई होने जा रही है और कल ये मामला जो है झारखंड वाला वो लगभग फाइनल हो जाएगा, फैसला रिजर्व कर लिया जाएगा। वहीं पर बिहार वाले मामले में चार सप्ताह बाद अब डेट लगेगी सुनवाई के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।